गवाह सुरक्षा को लेकर तीसरी चौक पर चलाये गया जागरुकता अभियान थाना परभारी ने कहा कि गवाहों की सुरक्षा को लेकर पुलिस परतिबद्ध गवाह सुरक्षा को लेकर तीसरी चौक चौराहों पर गुरुवार को थाना परभारी द्वारा जागरुकता भियान चलाया गया इस दोरान लोगों को जागरुक करते हुए थाना परभारी पीकू परसाद ने कहा कि गवाह सुरक्षा योजना 2019 के तहट गवाहों को अब डरने की कोई जरूरत नहीं है पुलिस गवाहों के सुरक्षा के लिए ततपर है अपराधिक मुकदमों की सुनवाई के दोरान स्वतंतर गवाहों की सुरक्षा नहीं होने से उनकी जान का खत्रा बना रहता है अगर गवाह को कोई धंकी देता है या कोई डराता है तो वो अपने नजदी की थाने में इसकी सूचना दे नजदी की थाना उन्हें वा उनके परिवार को सुरक्षा मुहिय करवाईगी साथ ही पुलीस अभी रक्षा में उनकी गवाही करवाई जाएगी साथ ही थाना प्रभारी ने इस सुरक्षा योजना को जन जन तक पहुचाने की भी अपील की ताकि लोग निर्भीक होकर अपनी गवाही दे इधर ग्रामिनों ने भी कहा कि ऐसे नियम से आम लोगों में डर भय खत्म होगा और लोग पुर्ण रूपेन कानून की मदद को ततपर होंगे वही मंटू सर्मा ने मुखिया सहित अन्य जन परतिमीधियों को भी आगे आकर इस विशे में लोगों को जागरुक करने की अपील की मौके पर एस आई सुदर्शन बीन, पिंके सिंग, निवास पांडे, महेंद्र बर्नवाल, सीवा कुमार, सनी कुमार, जानु कुमार मौजुद थे अन्य विशे में लोगों को प्रकार के तरक से जेह स्कीन लागू किया गया है, कोई भी बत्ती जिसका कि देता हैं इसके समझ में लोकल खाना को सुषिद करें लोकल खाना जो है उसको पूर्स तरक ले दाने का उसका खंडली के सुरक्षा का इसके सुरक्षा का पूर्णजीम वारी जो हुँ तक पूलिस को सुपाद जा